यो एक सिन मैं मुर्ख ज्यानी बाट चाहिं बिध्वान भनने चाहिं यो कहानी छो एकदम कहानी छो यो कहानी हो भिक्तर शेरी ब्रायको जो चाहिं 15 वर्ष को उमेर मा इस्कूल मा पढ़ने बेला मा तिन लाई तिनको टीचर ले तिमी मूर्ख ग्यानी छाओ तिमी इस्कूल को सिछा पनी पार पुरा गरना सकदाई नौ भने रा उनले तेनी टीचर लाई माने रा इस्कूल छोड़ दिये रा सम करूप मा लिए पची जब उनी 32 वर्ष को भए अनि एउटा चाहिं मुल्यांकर्ण बाटा था भयो कि उनको आईक्यू लेवल एक से एक सट्थी छो तेस पची चाहिं उनले धेरे पुस्त खरूल लेखे रा धेरे पेटेंट पनी हासिल करे एती मात्रे होई ना उनी पित भए चुनिये और यो मेंसा सोसाइटी को मेंबर हुना लाई पनी सदस्य हुना लाई पनी आईक्यू लेवल एक से चालीस बंदा माथी हुननो अनिवार्य छो अब यो हामें तपाई अलिकती विचार करूं किये भ़य को होला अचानक उनी एक छिन महीं मुर्खा आटा हामीले के पाट सीखना सक्षों कि तिनले जब चाहें आफूलाई और कई चाहें रामरो द्रिष्टी कोन बाटा हेरना लागे तेती खेरा उनको जीवन मां परिवर्तन आयो राउनले आफूलाई चाहें अज्ज आपनो योग याता बढ़ाउदाई लगे रा तेही म मूर्ख भने को मांचे पनी बिद्वान बने रा अनि धेरैं पूस्तक हरू लेखियो पेटेंट हासिल गरे और तेस्तो ठूलो संस्था को प्रेशिडेंट को रूप मां बने अब एस्तो चाहें मूर्ख भने रा धेरैं बिद्वान हरू चाहें रोड मां डूली समाज मा कसा ही ले भने हो तपाई मूर्ख उण शकन उन्न बने हमीत पवाल परीह भने दिचाव भने चाहें दूंगा को पानी छहनी आपानी शानी को बाहिर को पानी वाटा कोईले पनी डुञार टूनगों डूगग झाई तरिव्याटली पेधलर फवेदा पमत्सलों पतरивает को पणा कर्यें पर में दूग डूग सुने रा आपूलाई चाहिए और उसंग तुलना गरे रस्तानोट कहीले पनी ठाननु उस्ता साथियर।